हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल डॉक्टर प्रियंकास किशिन आज मैं आवले की चटनी बनाने जा रही हूं तो इसके लिए हमें जो समगरी चाहिए वो है सबसे पहले हमने यहाँ पर आवला लिया है जो की लगबग पात से छे आमला है जिसे हमने रफली चॉप्ड कर लिया है यानि की बहुत बारीक नहीं काटने की ज़रूत है क्योंकि हमें इन्हें सब को पीसना है फिर हमने यहाँ लिया है एक बंश हरा धनिया उसे भी हमने रफली कट कर लिया है फिर हमने यहाँ पर लिया है स्प्रिंग गार्लिक यानि कि हरे पत्ते वाला लहसुन जो कि इस समय सीजन चल रहा है अगर आपके पास यह एवेलेबल ना हो तो आप लहसुन की कलिया यूज कर सकते हैं उसके बाद हमने लिया है लगबग 2 इंश का अद्रग का टुकड़ा वो भी हमने थोड़ा सा कट कर लिया है यहा यहाँ पर यह गुड़ इस्तिमाल कर रहे हैं जो कि हमने एक इंश का टुकड़ा लिया हुआ है उसे हमने थोड़ा सा मसल लिया है वैसे तो गुड़ ऑप्शनल है लेकिन अगर आप गुड़ का इस्तिमाल इस चटनी के साथ करेंगे तो आप यकीन मानिए वह बहुत ही ज नमगरी को मिक्सर ग्रेंडर में डाल लेंगे यह नमक को भी मैंने इसके साथ ही डाल दिया है क्योंकि आवला जैसे बहुत खटा होता है ना या कभी भी कोई चटनी वेगर हम बजाते तो जनरली हम चटनी को खटा ही रखते हैं तो इसकी जो ब्लेड्स है ना वो थोड़ी चला दीजिये तो जो मिक्सर ग्रेंडर के हमारी ब्लेड्स है वो फाइन हो जाती है तो इसलिए मैं अक्सर जब भी कोई खटी चटनी बनाती हूं तो नमक को उसके साथ ही डाल देती हूं ताकि उसकी खटास का ब्लेड्स पर ज्यादा एफेक्ट भी ना हो और नमक से वो भी रहे अब हम इसमें ये लगबग 2-3 टेबल स्पून पानी आड़ कर लेंगे क्योंकि इसमें ऐसी कोई भी समगरी हमने नहीं डाली है जो कि पानी छोड़े जैसे हम टमाटर की चट्टी मनाते हैं तो वो अलरड़ी जूसी होता है तो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये स्मूदली ग्राइंड हो सके है ये देखिए हमारी चट्टी बिलकुल बनकर तयार है अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे ये देखिए हमारी आमले की चट्टी बिलकुल बनकर तयार है अब आप इसे किसी भी पराठे पकोड़े किसी भी चीज के साथ इस्तमाल करिए आप खा कर देखिए ये बहुत टेस्टी लगेगा और अगर ये आपको बहुत टेस्टी लगे तो प्लीज वीडियो को जादा से जादा लोगों तक शेयर करिएगा और कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताईएगा मेरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स